हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे भारत के भौगोलिक परिचय से रिलेटेड जो भी आ, मतलब भारत के भूगोल में जो पहला टॉपिक है वो यही है, भारत का भौगोलिक परिचय। और भारत के भौगोलिक परिचय से जितने भी इंपॉर्टेंट MCQs हैं उसको हम लोग देखेंगे। इससे जो क्विक रिवीजन का जो टॉप वीडियो है इसमें मैं रैंडमली कोई टॉपिक उठा लेता हूँ, कभी हिस्ट्री का, Geography का या कोई भी टॉपिक, और वो मैं आप लोगों के समक्ष लेकर आता हूँ और उससे इंपॉर्टेंट जितने भी MCQs होते हैं वो हम लोग देखते हैं। अगर हम बात करें तो यह जो है वो परीक्षा बानी की बुक है जो कि बौद्धिक प्रकाशन के द्वारा प्रकाशित की जाती है। उस बुक से मैं यह वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से देश के चार बड़े सबसे चार बड़े राज्यों का सही क्रम कौन है। यह बात कर रहा है क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर बात कीजिएगा तो पहले नंबर पर राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर उत्तर प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगर हम लोग बात करते हैं कि क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत की बात करेंगे तो भारत जो है वो विश्व का सातवां बड़ा देश है और भारत का जो क्षेत्रफल है वो विश्व के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो प्रतिशत है। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नांकित मानचित्र में एक्स के द्वारा प्रदर्शित क्या है। तो देखिए एक्स के द्वारा क्या प्रदर्शित किया गया है, यह किया गया है मन्नार की खाड़ी को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे कह रहा है कि भारतीय संघ में केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि दो केंद्र शासित प्रदेश मर्ज हुए हैं और उसके बाद जो टोटल केंद्र शासित प्रदेशों की जो संख्या रह गई है वो रह गई है आठ। तो यहाँ यह पहले का क्वेश्चन है इसलिए आठ इसमें ऑप्शन नहीं है। तो अभी तत्काल अगर बात करते हैं तो भारत में भारतीय संघ में केंद्र शासित प्रदेश की जो संख्या है वो आठ है। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप जो है वो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से संबंधित नहीं है, यह पूछ रहा है। तो यह है कन्नौर द्वीप। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है कि कथन कह रहा है कि भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है और जो देशांतरीय विस्तार है वो लगभग समान है और उसके लंबाई तथा चौड़ाई की दूरियों में अंतर पाया जाता है, यह बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है भूमध्य रेखा पर ही देशांतर रेखाओं के बीच की जो दूरी है वो सर्वाधिक होती है और क्रमशः कम होती हुई ध्रुवों पर शून्य होती है, तो ये भी सही है और यही रीजन भी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। ए और आर जो है वो सही है और आर जो है वो ए की सही व्याख्या भी है। वहीं देखिए अगर हम लोग बात करते हैं भारत की, तो भारत जो है वो उत्तरी गोलार्ध में आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है।
आगे कह रहा है आदम का पुल निम्न में से किन दो देशों के बीच स्थित है? तो यह भारत और श्रीलंका के बीच। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, भारत और श्रीलंका। नेक्स्ट कह रहा है भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र मतलब एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है वो विस्तृत है, तो कहाँ तक? दो सौ समुद्री मील तक। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा निम्न में से कौन सा द्वीप जो है वो भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के बीच है रामेश्वरम द्वीप। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C. Next question हमारा कह रहा है कि कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस एक राज्य से होकर नहीं गुजरती है? तो आप लोगों ने पढ़ रखा होगा कर्क रेखा जो है वो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। वो आठ राज्य है राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो उड़ीसा से नहीं होकर गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Orissa. Next है हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक जो है वो अनुसंगी नगर यानी सैटेलाइट टाउन के वर्ग में आता है? तो यह कौन आता है? यह आता है एर्नाकुलम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, एर्नाकुलम। यह है कहाँ में? केरल में है। यह जो है वो मरीन ड्राइव के लिए मशहूर है। नेक्स्ट कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से तीन बड़े सबसे बड़े केंद्र शासित प्रदेश जो है वो अवरोही क्रम में क्या है? देखिए अभी जो है वो केंद्र शासित, यह 2006 का पूछा गया क्वेश्चन है, लेकिन अब जो है वो केंद्र शासित प्रदेश काफ़ी ज़्यादा ये हो गया है। जम्मू कश्मीर लद्दाख नया केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, दो केंद्र शासित प्रदेश को मर्ज कर दिया गया है। तो रिसेंटली अभी अगर देखिएगा तो तीन सबसे बड़े केंद्र शासित प्रदेश अवरोही क्रम में अगर आप बात कीजिएगा तो पहले नंबर पे हो जाएगा जम्मू कश्मीर, फिर हो जाएगा लद्दाख, उसके बाद हो जाएगा अंडमान निकोबार और उसके बाद हो जाएगा दिल्ली। तो ठीक है, याद रखिएगा, आपसे अगर पूछा जाएगा कि क्षेत्रफल की दृष्टि से तीन सबसे बड़े केंद्र शासित प्रदेश कौन है, तो जम्मू कश्मीर, लद्दाख और अंडमान निकोबार। नेक्स्ट कह रहा है कि नीचे दिए गए मानचित्र में एक से अधिक राज्यों के जिले प्रदर्शित किए गए हैं, मानचित्र में प्रदर्शित क्षेत्र का नाम क्या है? तो सरगुजा है, संबलपुर है, रांची है और बांकुड़ा है। रांची से ही क्लियर हो रहा है कि यह जो है वो झारखंड क्षेत्र के बारे में बात कर रहा है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, झारखंड क्षेत्र। नेक्स्ट कह रहा है कि भारतीय मानक समय जो निम्नलिखित में से किस स्थान के स्थानीय समय को दर्शाता है? तो यह जो है वो इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। और जो साढ़े बेरासी डिग्री जो पूर्वी देशांतर है वही क्या है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग जो है वो भारत के लिए किस भाषा में किया गया था? तो यह ग्रीक भाषा में किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ग्रीक भाषा में। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत में सर्वाधिक लंबी समुद्रीय तटीय सीमा वाला राज्य कौन है? तो वह राज्य कौन है? वो है गुजरात। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, गुजरात। और दूसरे नंबर पे अगर पूछेगा तब आपका आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। गुजरात की जो तट रेखा है वो सोलह सौ तिरसठ किलोमीटर है।
नेक्स्ट कह रहा है कि नवंबर 2000 में देश में गठित तीन नए राज्यों के गठन की तिथियों का सही समूह क्या है? तो छत्तीसगढ़ एक नवंबर, उत्तराखंड 9 नवंबर और झारखंड 15 नवंबर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C. Next question कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य कौन है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का बड़ा राज्य हो जाएगा राजस्थान। अच्छा, यही अगर आपसे पूछ ले जनसंख्या की दृष्टि से, तब आपका आंसर हो जाएगा यूपी। नेक्स्ट कह रहा है कि मरकत द्वीप के नाम से प्रसिद्ध है। तो मरकत द्वीप के नाम से कौन प्रसिद्ध है? अंडमान निकोबार द्वीप प्रसिद्ध है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, Andaman Nicobar द्वीप। आगे कह रहा है कि भारतीय संघ में कुल कितने राज्य हैं? तो अभी तत्कालीन अगर आप बात करते हैं तो भारतीय संघ में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य जो है वो म्यांमार देश की सीमा पर स्थित नहीं है, यह पूछ रहा है। देखिए म्यांमार की अगर बात करते हैं तो भारत जो है वो म्यांमार के साथ टोटल 1643 किलोमीटर की बाउंड्री साझा करता है और चार राज्य जो है वो उसके साथ सीमा बनाता है। वो चार राज्य है मिजोरम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड। तो त्रिपुरा जो है वो म्यांमार देश की सीमा पर स्थित नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, त्रिपुरा। आगे कह रहा है कि कोचीन का जुड़वा नगर निम्नलिखित में से कौन है? तो कोचीन का जुड़ना जुड़वा नगर जो है वो एर्नाकुलम है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा कि क्षेत्रफल की दृष्टि से देश के तीन सबसे छोटे राज्यों का आरोही क्रम बताइए। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से तीन सबसे छोटा राज्य हो जाएगा गोवा, सिक्किम और त्रिपुरा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, अगर आपसे पूछ दे कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य मतलब न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य, तब आपका आंसर हो जाएगा सिक्किम। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत में स्थल से घिरा हुआ राज्य कौन है? तो यह है बिहार। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D, Bihar. Next है हमारा कि भारत की किस राज्य की सीमा जो है वो बांग्लादेश से नहीं लगती है? तो देखिए बांग्लादेश की अगर हम लोग बात करते हैं तो बांग्लादेश जो है वो भारत के साथ टोटल चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर की बाउंड्री साझी करता है, जो कि सबसे मैक्सिमम है। और यह जो है वो पांच राज्यों के साथ सीमा बनाता है। वो पांच राज्य है मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, असम और पश्चिम बंगाल। तो कौन नहीं है यहाँ पूछ रहा है, तो मणिपुर नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Manipur. Next कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से तीन सबसे छोटे केंद्र शासित प्रदेशों का आरोही क्रम। यहाँ देखिए क्षेत्रफल, आगे क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम लोग सबसे बड़े की बात करते थे तो कौन कौन था? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, अंडमान निकोबार, फिर दिल्ली। यहाँ पूछ रहा सबसे छोटे, तो सबसे छोटे में हो जाएगा लक्षद्वीप, उसके बाद चंडीगढ़ और उसके बाद पुडुचेरी। ठीक है, पहले दमन एंड दीव हुआ करता था, लेकिन अब दमन एंड दीव जो है वो मर्ज हो गया है दादरा एंड नगर हवेली के साथ, तो वह नहीं होगा। तो पहले नंबर पर हो जाएगा लक्षद्वीप, फिर हो जाएगा चंडीगढ़ और फिर हो जाएगा पुडुचेरी। नेक्स्ट कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन है? तो अभी हम लोगों ने देखा कौन है, लक्षद्वीप है। लक्षद्वीप का क्षेत्रफल है बत्तीस दशमलव छः दो किलोमीटर स्क्वायर।
नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन सा द्वीप जो है वो अपतट द्वीप नहीं है, यह पूछ रहा है। तो अपतट द्वीप कौन नहीं है? लक्षद्वीप नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए लक्षद्वीप। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा नगर जो है वो कर्क रेखा पर स्थित है? तो कर्क रेखा पर कौन सा नगर स्थित है? भोपाल स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C Bhopal. Next कह रहा है कि जनसंख्या तथा क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा? दूसरा, पहले नंबर पे चीन, दूसरे नंबर पे भारत। और अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करते हैं तो भारत का है सातवां, पहले नंबर पे रूस, फिर कनाडा, फिर चीन, फिर अमेरिका, फिर ब्राजील, फिर ऑस्ट्रेलिया और फिर भारत। तो जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा और क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि हिंद महासागर के तट पर स्थित देशों में सर्वाधिक तट लंबाई वाला देश कौन है? तो सर्वाधिक तट लंबाई वाला जो देश है वो है हमारा प्यारा देश भारत। नेक्स्ट कह रहा है कि पांडिचेरी केंद्र शासित क्षेत्र निम्नलिखित में से कितने राज्यों में अवस्थित है? तो यह जो है वो तीन राज्यों में स्थित है, आंध्र प्रदेश, केरल और तमिलनाडु। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि नेपाल के पड़ोसी भारतीय राज्यों का सही युग्म क्या है? तो नेपाल की अगर हम लोग बात करते हैं तो कितना सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर बाउंड्री से साझा करता है और कौन कौन से राज्य? यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और उत्तराखंड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सिक्किम और बिहार। नेक्स्ट कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य गोवा और न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से किस राज्य की सीमा से अधिकतम संख्या में अन्य राज्यों की सीमा छूती है? यह बात कर रहा है उत्तर प्रदेश की, क्योंकि उत्तर प्रदेश से आठ राज्यों की सीमा लगती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number B Uttar Pradesh. Next कह रहा है कि नीचे दिए गए मानचित्र में एक्स द्वारा प्रदर्शित राज्य का नाम क्या है? तो एक्स यहाँ पे एक्स द्वारा प्रदर्शित राज्य कौन है? त्रिपुरा है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Tripura. Next कह रहा है कि मैकमोहन रेखा जो है वो निम्नलिखित में से किन दो देशों को अलग करती है? तो मैकमोहन रेखा जो है वो भारत और चीन के बीच। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी भारत और चीन। और यह रेखा जो है वो 1914 में शिमला में निर्धारित की गई थी। आगे कह रहा है कि लक्षद्वीप समूह स्थित है, तो लक्षद्वीप समूह जो है वो अरब सागर में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अरब सागर में। नेक्स्ट कह रहा है भारतीय भूमि का उत्तरतम भाग क्या है? तो उत्तरतम बिंदु कौन है? इंदिरा कॉल है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B Indira call. वहीं अगर आपसे पूछ दे दक्षिणी, तब आपका आंसर हो जाएगा इंदिरा पॉइंट। नेक्स्ट कह रहा है कि संपूर्ण विश्व के क्षेत्रफल में भारत की भागीदारी जो है वो लगभग कितनी है? तो यह लगभग जो है वो दो दशमलव चार दो प्रतिशत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और जनसंख्या अगर पूछ दे तो 2011 के जनगणना के अनुसार सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है।
नेक्स्ट कह रहा है कि जनसंख्या के दृष्टि से भारतीय संघ का सबसे छोटा राज्य कौन है? तो जनसंख्या के दृष्टि से सबसे न्यूनतम जनसंख्या पे पहले हो जाएगा सिक्किम, फिर हो जाएगा मिजोरम, फिर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश और फिर हो जाएगा गोवा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, Sikkim. Next कह रहा है कि यदि भारतीय मानक समय को निर्धारित करने वाली देशांतर रेखा को प्रधान देशांतर रेखा दर्जा दिया जाए तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का देशांतर क्या होगा? इसको निकालिएगा तो आपका सही जो आंसर आएगा वो आएगा संतानवे डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत की उत्तरी पूर्वी त्रिसंधि पर मिलने वाले देशों का सही जोड़ा निम्नलिखित में से कौन सा है? तो वो है भारत, चीन और म्यांमार। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भारत, चीन और म्यांमार। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन जो है वो बेरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर के संबंध में सही नहीं है, यह पूछ रहा है। यह भारत के लिए मानक देशांतर रेखा है, बिल्कुल सही है। इस रेखा का स्थानीय समय ग्रीनविच समय से साढ़े पाँच घंटा आगे है, बिल्कुल सही है। यह रेखा इलाहाबाद के समीप से गुजरती है, यह भी बिल्कुल सही है। यह भारत को दो बराबर भागों में विभाजित करती है, यह गलत है। कर्क रेखा के बारे में आप लोग पढ़े होंगे कि कर्क रेखा जो है वो लगभग भारत के मध्य से होकर गुजरती है, तो यह गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला कौन है? तो पहले तो था कच्छ गुजरात का, लेकिन अब हो गया है लेह, ठीक है, जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख बना है उसके बाद लेह जो है लद्दाख का जिला है, जो कि भारत का सबसे बड़ा जिला बन गया है। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है वो भारतीय उपमहाद्वीप के अंतर्गत सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो भारतीय उपमहाद्वीप के अंतर्गत श्रीलंका को सम्मिलित नहीं किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Sri Lanka. Next कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान जो है वो भूमध्य रेखा के निकटतम है? तो भूमध्य रेखा के निकटतम है इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट जो है वो भूमध्य रेखा से आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि कौन सा राज्य जो है वो जिसकी स्थलीय सीमा एक ओर से चीन तथा दूसरी ओर से पाकिस्तान से मिलती है। पहले यह था जम्मू कश्मीर, लेकिन अब तो विभाजन ही हो गया है। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत की तट रेखा की कुल लंबाई जो है वो लगभग है, तो भारत की तट रेखा की कुल लंबाई है पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर। यही अगर पूछते कि मुख्य भूमि का तटीय लंबाई कितना है, तब आपका आंसर हो जाएगा इकसठ सौ किलोमीटर। नेक्स्ट कह रहा है कि नौ डिग्री चैनल जो है वो किसे अलग करती है? तो नौ डिग्री चैनल जो है वो लक्षद्वीप और मिनिकॉय को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगर आठ डिग्री पूछ दे तो आठ डिग्री मालदीव और मिनिकॉय के मध्य है, और दस डिग्री पूछ दे तो छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य है। आगे कह रहा है कि निम्न मानचित्र में ए बी सी और डी चिन्हित स्थान है, और तो ए बी सी डी चिन्हित स्थान की अगर हम लोग बात करते हैं तो ए हो जाएगा जोधपुर, बी हो जाएगा भिलाई, सी हो जाएगा राउरकेला और डी हो जाएगा डिगबोई। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, Jodhpur, Bhilai, Rourkela और डिगबोई। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से किस राज्य समूह की सीमाएं जो है वो बांग्लादेश से जुड़ी हुई है? तो बांग्लादेश की अगर हम लोग बात करते हैं तो पांच राज्य की सीमाएं जुड़ी हुई है और टोटल चार हज़ार छियानवे पॉइंट सेवन किलोमीटर की बाउंड्री साझा करता है और वो पांच राज्य हैं पश्चिम बंगाल, असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से किस राज्य समूह की सीमाएं जो है वो बांग्लादेश से जुड़ी हुई है, यह पूछ रहा है। तो अच्छा, ये तो क्वेश्चन अभी हम लोगों ने देख ही लिया, इसका आंसर होगा पश्चिम बंगाल, असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा स्थान जो है वो भारत में नहीं है? तो भारत में कौन नहीं है? पॉइंट पेट्रो जो है वो भारत में नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस देश की सीमा जो है वो भारत से नहीं मिलती है, यह पूछ रहा है। तो पाकिस्तान का तो मिलता ही है तेईस सौ तेईस किलोमीटर, नेपाल का भी मिलता है सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर, बांग्लादेश का भी मिलता है, श्रीलंका का नहीं मिलता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Sri Lanka. Next कह रहा है कि ग्लोब पर कर्क रेखा जो है वो भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो यह भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आठ। और वो आठ राज्य हैं राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अक्षांशीय विस्तार भारत की संपूर्ण भूमि के विस्तार के संदर्भ में प्रासंगिक है? तो यह आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत के किस प्रदेश की सीमाएं जो हैं वो तीन देशों क्रमशः नेपाल, भूटान एवं चीन से मिलती है। तो नेपाल, भूटान एवं चीन से कौन सा मिलता है? सिक्किम मिलता है तीनों से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D Sikkim. Next कह रहा है कि निम्नलिखित राज्यों में से किसकी सर्वाधिक तटरेखा है? तो सर्वाधिक तटरेखा है गुजरात की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Gujarat. Next कह रहा है कि दिल्ली राजधानी है, दिल्ली नहीं है दिल्ली है, तो दिल्ली राजधानी है पूर्वी तिमोर की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत का दक्षिणतम बिंदु कहाँ है? तो भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन है? बड़ा निकोबार में है, जो कि इंदिरा पॉइंट है, जिसको कि पहले पिग्मेलियन पॉइंट के नाम से जाना जाता था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बड़ा निकोबार। फिर कह रहा है भारत का सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु मतलब साउदर्न मोस्ट पॉइंट जो है वो कौन है? तो इंदिरा पॉइंट है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। उत्तरी अगर पूछ ले तो इंदिरा कॉल, पश्चिमी पूछ ले तो सर क्रीक गुजरात और पूर्वी पूछ ले तो किबूथी अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट कह रहा है कि कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा जो है वो म्यांमार से स्पर्श करती है? म्यांमार से टोटल 1643 किलोमीटर और चार राज्य करता है, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड, जिसमें सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B Arunachal Pradesh. Next कह रहा है कि नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे में भारत और पाकिस्तान के बीच समृद्ध संवाद प्रक्रिया में तीन विवादग्रस्त मुद्दे पर, जो कि नीचे एक दो तीन पर सूचीगत है, विचार विमर्श हुआ था। विवादग्रस्त मुद्दे हैं तो सैन्य दलों का विनियोजन, सीमा विवाद का निपटारा और नदी जल का बंटवारा। ए बी सी से अगर आप लोग इसको मार्क कीजिएगा यहाँ पे, तो देखिए ए के जगह पे क्या होगा, ए के जगह पे होगा सीमा विवाद का निपटारा, ठीक है।
बी के जगह पे क्या होगा? बी के जगह पे हो जाएगा सैन्य दलों का विनियोजन और सी के जगह पर हो जाएगा नदी जल का बंटवारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट कह रहा है हमारा ये निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की बांग्लादेश के साथ साझी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है? तो बांग्लादेश के साथ अभी हम लोगों ने देखा टोटल चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर, पाँच राज्य पाँच राज्य है पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, असम, मेघालय और मिजोरम। मणिपुर नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Manipur. Next कह रहा है हमारा अधोलिखित कथनों पर विचार कीजिए। असम, भूटान तथा बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है, बिल्कुल सही है। पश्चिम बंगाल, भूटान तथा नेपाल की सीमाओं से लगा हुआ है, सही है। मिजोरम बांग्लादेश तथा म्यांमार की सीमाओं से लगा हुआ है, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, एक, दो और तीन, तीनों सही है। नेक्स्ट कह रहा है कि सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश अधोलिखित में से किस एक से भी होकर गुजरता है? तो सिक्किम से गुजरने वाला जो अक्षांश है वो राजस्थान से भी होकर गुजरता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Rajasthan. Next कह रहा है कि निम्नलिखित प्रमुख भारतीय नगरों में से कौन सा एक जो है वो सबसे अधिक पूरब की ओर अवस्थित है? तो सबसे अधिक पूरब की ओर हैदराबाद, भोपाल, लखनऊ, बेंगलोर में है लखनऊ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C Lucknow. Next कह रहा है कि भारत का एक विशेष राज्य निम्नलिखित विशेषताओं से युक्त है। यह उसी अक्षांश पर स्थित है जो उत्तरी राजस्थान से होकर गुजरता है। इसका 80 प्रतिशत से अधिक क्षेत्र वन आवरण अंतर्गत है और 12 प्रतिशत से अधिक वनछादित क्षेत्र इस राज्य के रक्षित क्षेत्र नेटवर्क के रूप में है। यह कौन से राज्य के बारे में बात कर रहा है? यह बात कर रहा है अरुणाचल प्रदेश के बारे में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Arunachal Pradesh. Next कह रहा है कि भारत का प्रादेशिक जल जो है वो फैला है। तो भारत का प्रादेशिक जल जो है वो बारह समुद्री मील। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बारह समुद्री मील। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन सा राज्य जो है वो छत्तीसगढ़ के उत्तर में स्थित है? तो छत्तीसगढ़ के उत्तर में कौन है? उत्तर प्रदेश है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Uttar Pradesh. Next कह रहा है कि निम्नलिखित देशांतरों में से कौन सा भारत की प्रामाणिक माध्य रेखा कहलाता है? तो यह कौन कहलाता है? बेरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन सा देश जो है वो क्षेत्रफल में भारत से बड़ा नहीं है? देखिए भारत क्षेत्रफल की दृष्टि में कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है। और वो सात मतलब पहले छः होंगे इसे, वो छः कौन कौन है? रूस है, कनाडा है, चीन है, अमेरिका है, ब्राजील है, ऑस्ट्रेलिया है। फिर सातवें नंबर पे भारत आता है। तो फ्रांस जो है वो भारत से बड़ा नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D France. Next कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस तट से भारत का औसत समुद्र तल नापा जाता है? तो किससे नापा जाता है? चेन्नई से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी चेन्नई से। नेक्स्ट कह रहा है कि इनमें से कौन सा देश जो है वो भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है? तो देखिए भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा बांग्लादेश बनाता है चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर, और सबसे कम अगर पूछ ले तब अफगानिस्तान बनाता है एक सौ छः किलोमीटर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Bangladesh.
नेक्स्ट कह रहा है कि भारत का सुदूर पश्चिम का बिंदु कौन है? तो पश्चिम का बिंदु कौन है? यह है 68 डिग्री सात मिनट पूर्व गुजरात में। और वही अगर पूर्वी बिंदु पूछ ले तब पूर्वी बिंदु कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में किबिथू में। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित द्वीपों के युग्मों में कौन सा एक जो है वो दस अंश जल मार्ग द्वारा आपस में पृथक किया जाता है? तो यह किया जाता है अंडमान एवं निकोबार। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A. Next है हमारा भारत के कितने राज्य जो हैं वो समुद्र के किनारे पर हैं? तो भारत के नौ राज्य जो हैं वो समुद्र के किनारे पर हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C nine. Next कह रहा है कि भारत के राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म जो है वो सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य को इंगित करता है? तो सबसे पूर्वी अरुणाचल प्रदेश और सबसे पश्चिमी कौन? गुजरात। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D Arunachal Pradesh और गुजरात। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न में से कौन सा भारत का राज्य जो है वो कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? तो कर्क रेखा के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? मणिपुर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B Manipur. Next question हमारा कह रहा है कि कर्क रेखा जो है वो गुजरती है। तो कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है, राजस्थान, गुजरात, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर जी इन सभी से। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ यह जो सीरीज है वो आप लोगों के लिए कितना लाभदायक है यह भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.